अगर आपको भी समोसा, कचौड़ी या फिर पकौड़ी खाना पसंद है तो ये recipe आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि ये एक ऐसा recipe है जिसमें आपको समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सभी का स्वाद मिलेंगे और इसे बनाना बेहद आसान है। कम वक्त में आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो hello friends, welcome to Sofikas kitchen. तो recipe बनाने के लिए हमने ली है ये एक कप आटा। ये गेहूँ का आटा है और गेहूँ का आटा हेल्दी होता है, हम सभी जानते हैं। तो आज का नाश्ता जो है वह आटे से ही हम बनाएंगे। इसमें ऐड किया है दो चम्मच बेसन। बेसन से स्वाद जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है, बिल्कुल पकौड़े जैसा स्वाद आपको इसमें मिलेगा। साथ में हम डाल रहे हैं एक बड़े चम्मच सूजी। सूजी से नाश्ता हमारा एकदम खास्ता बनेगा, इसीलिए सूजी ज़रूर डालें। और अगर आपके पास सूजी नहीं है तो उसकी जगह पे आप एक चम्मच चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक डाल के हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स किया है। और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी हमें इकट्ठे बहुत ज़्यादा नहीं डाल देनी है, हमें इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बनानी है। तो उस हिसाब से आपको इसमें पानी डालनी है। और पहले ना आपको कम पानी ही डालनी है। कम पानी डाल के आपको इसका एक गाढ़ा सा घोल पहले तैयार कर लेनी है और उसके बाद जितना ज़रूरत है उस हिसाब से आपको पानी डाल के इसे मिक्स करनी है। इससे क्या है कि इसमें जो है गुठलियाँ बिल्कुल नहीं पड़ेंगे, बहुत ही कम वक्त में आपका ये बैटर बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमने भी इसे जो है तैयार कर लिया है। और ये जो बैटर है ये इस तरह का होनी चाहिए, ना ही ये बहुत ज़्यादा रनी होनी चाहिए और ना ही ये ज़्यादा जो है ये गाढ़ा होनी चाहिए। इस तरह का बैटर हमें चाहिए। तो अब ना इसे हम ढक के रख देंगे दस मिनट के लिए, क्योंकि इसमें हमने एक चम्मच सूजी डाला हुआ है तो सूजी को भी फूलने में जो है मदद मिलेगा और साथ में ये जो हमने बैटर तैयार की थी ये भी बढ़िया से सेट हो जाएंगे। और जब तक बैटर हमारा रेस्ट कर रहा है हम कर लेंगे बाकी के काम। एक पैन में हमने डाला है दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आंच को मीडियम रखा हुआ है और जैसे ही ऑयल हमारा हल्का सा गर्म हो जाते हैं तो हम इसमें डालेंगे आधे छोटे चम्मच राई के दाने, जिसे हम काले सरसों भी कहते हैं। साथ में आधे छोटे चम्मच डालेंगे जीरा, साबुत जीरा हमने डाल दिया है। अब दोनों को हल्का सा चटकने देंगे। अब इसमें ना एक बड़े साइज़ की प्याज को हमने टुकड़ों में कट करके डाला हुआ है। और प्याज को जो है आप अपनी पसंद अनुसार किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अब इन्हें हमें लगातार चलाते हुए हल्का सा पका लेना है। प्याज को जो है ब्राउन बिल्कुल नहीं करनी है, बस हल्का सा ये ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक ही हमें इसे पकाना है। प्याज हल्का सा जो है कच्चा रहेगा तो ये नाश्ता जो है खाने में ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए इस तरीके से प्याज जो है हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें कुछ जो है मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे आधे छोटे चम्मच जीरा पाउडर, आधे छोटे चम्मच हमने डाल दी है धनिया के पाउडर, आधे छोटे चम्मच डालेंगे हल्दी के पाउडर। हल्दी डालने से ना नाश्ते का कलर जो है वो बहुत ही बढ़िया आते हैं। आधे छोटे चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दी है और थोड़ी सी अजवाइन हमने इसमें ऐड की है। चिली फ्लेक्स देख के डालिएगा, अगर घर में बच्चा है तो आप इसे जो है स्किप भी कर सकते हैं। सभी जो है मसाला को हमने अच्छे से प्याज के साथ कुछ सेकंड्स के लिए भून लिया है और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप के करीब पानी और पानी डाल के हमें अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेनी है। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखा हुआ है और जैसे ही हमारी पानी में जो है उबाल आ जाता है तो हम जो बैटर हमने तैयार करके रखी थी आटे का, उसे हमने जो है इसमें डाल देनी है। इसको डालने के बाद आपको आंच को ना एकदम धीमी कर देनी है और धीमी आंच पे आपको जो है इसे लगातार चलाना है, क्योंकि ये जो है बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएंगे, तो इसीलिए आपको इसे लगातार चलाना है ताकि ये नीचे बैठ ना जाए और इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो मैं जो है इसे इसी तरीके से लगातार चलाते हुए पका लूँगी। बहुत ही जल्दी इसकी जो है एक कप का बढ़िया सा डो बन के तैयार हो जाएंगे। थोड़ी सी नमक जो है हमने इसमें ऐड किया है, क्योंकि हमने सिर्फ बैटर में ही नमक ऐड किया था और ये जो मसाला है इसमें हमने नमक बिल्कुल नहीं डाला था, इसीलिए नमक हमने हल्का सा इसमें ऐड कर दिया है। नमक को ज़रूर आप टेस्ट करके देखिएगा और हिसाब से ही डालिएगा। अब अच्छे से मिलाते हुए इस तरीके से देखिए आपका जो है एक डो बन के तैयार हो जाएगा। इसे बनने में ज़्यादा वक्त बिल्कुल भी नहीं लगता है, बस आपको इसे लगातार चलाना है। और जैसे ही ये पूरा डो की फॉर्म में आ जाएगा और ये बैटर जो है वो कढ़ाई छोड़ने लगेगा तो समझ जाइए कि ये अभी बिल्कुल तैयार है। तो आपको जो है गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देनी है और इसे हम हल्का सा जो है ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। पूरा ठंडा इसको नहीं करनी है, आप इसमें हाथ लगा सके इतना गर्म आपको इसे रखनी है। पूरा अगर आप ठंडा कर देंगे तो आपको जो है नाश्ता बनाने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो इसे देखिए अभी हमने ठंडा कर दिया है, तो इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इसमें हम मिलाएंगे उबले हुए आलू। तो दो मीडियम साइज़ के आलू को हमने उबाल के इसे हल्का सा हमने मैश भी कर लिया था, तो इसे हम इसमें डाल रहे हैं। अब दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। आलू डालने की वजह से नाश्ता हमारा अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होगा। हमें इसे हाथों से ही अच्छे से मिक्स कर देना है। हाथों से मिक्स करने पे चीज़ें जो है वो बहुत अच्छे से मिक्स होता है, इसीलिए कोशिश करिए कि आप हाथों से ही इसे मिक्स करें, नहीं तो आप पोटैटो मैशर से भी जो है इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए सभी को जो है हमने बढ़िया से मिक्स कर लिया है।
अब हम इसकी नाश्ता बनाएंगे। तो नाश्ते को आप अपनी मनचाहे कोई भी शेप में बना सकते हैं। तो इससे पहले हम ना हाथों को हल्का सा गीला कर लेंगे या फिर आप चाहे तो हाथों में हल्का सा ऑयल भी लगा सकते हैं। मैं थोड़ी सी तेल ही हाथों में लगा रही हूँ और हमें अभी इसका शेप देनी है। तो किसी भी शेप में आप नाश्ते को बना सकते हैं, पर मैं जो है इसे कचौड़ी जैसे शेप में बना रही हूँ इस तरीके से। बहुत ही प्यारे लगते हैं इस तरीके से नाश्ते को देखने में। तो ऐसे ही जो है मैं फटाफट से बना लूँगी। ये शेप जो है वो काफ़ी आसान भी है, इसमें आपको जो है वक्त भी कम लगता है। अगर आपको समय की कमी है तो आप इस तरीके से नाश्ता बनाइए, फटाफट से बन के तैयार हो जाएगा। ये सबसे आसान शेप है। तो इसी तरीके से मैं भी फटाफट से इसे बना के तैयार कर लूँगी। और इस तरीके से तैयार करके आप इसे जो है फ्रिज में भी रख सकते हैं। किसी भी एयरटाइट कंटेनर में डाल के आप इसे पूरा एक दिन फ्रिज में रख सकते हैं। और जब भी आपको खाने का मन हो आप इसे फटाफट से फ्रिज से निकालिए, फ्राई करिए और फिर आप इसे खा सकते हैं। तो है ना एकदम इजी ये नाश्ता। तो इसी तरीके से हमने जो है सारे बना के तैयार कर ली है। एक कप गेहूं के आटे से देखिए कितना सारा हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। अब इस नाश्ते को आप चाहे तो सेलो फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं जो है नाश्ते को डीप फ्राई करूँगी। इसके लिए ऑयल मैंने पहले से ही गर्म होने रख दिया था और मीडियम आंच पे हमें नाश्ते को अलट पलट करते हुए सुंदर सा कलर आने तक फ्राई करनी है। आंच को बिल्कुल भी हाई पे नहीं रखनी है। अगर आप हाई आंच पे इसे पकाएंगे तो ये ऊपर से लाल हो जाएंगे और अंदर पकेगा नहीं, इसीलिए आपको मीडियम आंच पे ही इसे फ्राई करनी है। और मीडियम आंच पे फ्राई करने पे नाश्ता जो है वो काफ़ी खास्ता बनेगा और साथ में ये अंदर तक बहुत अच्छे से कुक होगा, तो खाने में भी ये बहुत बढ़िया लगेंगे। तो आपको ना इसे बार-बार अलट-पलट करते रहना है। इससे क्या है कि नाश्ते का जो कलर है वो दोनों ही तरफ बराबर आएगा और देखने में नाश्ता हमारा बहुत ही सुंदर लगेगा। ये देखिए कितना बढ़िया फुला फुला सा नाश्ता हमारा बन रहा है। और कढ़ाई में कभी भी ज़्यादा नाश्ता जो है एक साथ मत दीजिएगा, इससे क्या है कि आपको पलटने में दिक्कत होगी और ये नाश्ता टूट भी सकता है। इसीलिए जितना आता है उतना ही आप जो है एक बार में दीजिएगा। मेरी कढ़ाई छोटी है इसीलिए मैं कम डाल रही हूँ। अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो एक बार में आप काफ़ी सारे बना सकते हैं। तो नाश्ता देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है। इतना बढ़िया ये नाश्ता देखने में लग रहा है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से हमने जो है सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेनी है। ये गर्मा-गर्म नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप प्लीज़ इसे घर पर एक बार ज़रूर बनाइए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको आज की ये recipe कैसा लगा। अगर आज की recipe आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
तो चलिए नाश्ते को जो है सर्व कर लेते हैं और इस गर्मा गर्म नाश्ते को आप सॉस या चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अभी मानसून का सीज़न है, आप इसे बारिश का मज़ा लेते हुए भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। मुझे उम्मीद है आपको आज की recipe ज़रूर पसंद आए होंगे। तो चलिए इसी के साथ ही आज विदा लेते हैं। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Good bye and take care.